तेरे गिरने में तेरी हार नहीं, तेरे गिरने में तेरी हार नहीं, तू आदमी है कोई अवतार नहीं। गिर उठ चल भाग फिर दौड़, गिर उठ चल भाग फिर दौड़, क्योंकि जीत एक संक्षिप्त है, इसका कोई सार नहीं। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल ऑपरेशन विजय में। दोस्तों मैं हूं अखिलेश यादव। आज जो दोस्तों टॉपिक है अर्थमेटिक में, बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक है। अब उस टॉपिक का नाम क्या है? घातांक, यानी जिसे कहते हैं indices. ये सब जो है टॉपिक दोस्तों आते हैं simplification के ही अंतर्गत, यानी सरलीकरण के ही अंतर्गत ये सब टॉपिक आते हैं। यानी एक तरीके से ये समझ लीजिए कि simplification एक पेड़ है, उसके ये सब जो है टहनियाँ हैं। आई बात समझ में? तो इसी पे आज दोस्तों बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आता है। ग्रुप डी की में चाहे आप जाइए, चाहे CGL CHSL कोई भी एग्जाम दे दीजिए, यहाँ से दो से तीन क्वेश्चन अवश्य आते हैं। तो एकदम कंसंट्रेट होकर समझिए, ठीक। इसको बताने से पहले इसके कुछ रूल होते हैं दोस्तों, वो समझ लेंगे तो हर एक क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन सेकंड में लगा लेंगे। अब चलिए देखते हैं रूल क्या है दोस्तों। देखिए, अगर दोस्तों ए के power m गुणे में ए के power n रहे, ए के power m गुणे ए, ए के power n रहे, गुणा का साइन रहे, अगर यहाँ पे ये दोनों बराबर है दोस्तों तो मल्टीप्लाई में ये घातें आपस में जुड़ जाती हैं, ए के power m plus n. कुछ लोग जानते होंगे, कहेंगे मास्टर आगे बढ़ो, हाँ आगे बढ़ रहे हैं, बस समझिए इसको पहले एक बार समझ लीजिए तो हर एक क्वेश्चन आसानी से लग जाएगा। जैसे टू के power थ्री इंटू टू के power फाइव है, तो ये देखिए दोस्तों ये आसा जो है बराबर है ना, यहाँ पे भी है दो है, यहाँ पर भी, तो गुणा की क्रिया में ये जोड़ लेंगे डायरेक्ट टू के power थ्री प्लस फाइव कर लेंगे, इसको जोड़ेंगे तो आ जाएगा टू के power एट आ जाएगा। समझ में आ गई बात। और दूसरा नियम क्या है इसमें, जैसे ए के power m divide by a के power n है, तब क्या करेंगे, तब करेंगे ये मेरे भाई ए के power m माइनस ए के माइनस एन होगा, ए के power m minus N होगा। कैसे कहेंगे मास्टर ई कैसे कर दिए, तो देखिए ई ऐसे कर दिए मेरे भाई, ए के power m ये डिवाइड अगर है तो ये नीचे जाएगा तो ए के power n हो जाएगा, होगा। जब ये नीचे है, ये दोनों बराबर रहते हैं, तो जब इसको ऊपर ले जाते हैं तो यही हो जाता है ए के power m माइनस एन हो जाता है। आई बात समझ में? इसको इस तरह बदल सकते हैं और इसको इस तरह बदल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये दूसरा नियम है। अब तीसरा नियम क्या है इसमें, जैसे ए के power m, ए के power m कोष्टक में फिर power n रहे तो इसको लिखते हैं ए के power m गुणे एन लिखते हैं। चाहे इसको अंदर ले लीजिए चाहे इसको बाहर ले लीजिए, तब भी इनका जो है मल्टीप्लाई इस तरह की होगा। समझ गए। अब चौथा इसमें क्या है, चौथा ये है दोस्तों कि जैसे जैसे यक्स के power, यक्स के power वन बाई टू है बराबर पी है, यक्स के power वन बाई टू है बराबर पी है, तो यहाँ से यक्स बराबर पी के power टू लग लिख देंगे डायरेक्ट। ये बटे में जो दो है इधर जाएगा तो power स्क्वायर हो जाएगा। समझ गए? यही दो तीन नियम थे और जो भी आएंगे आगे सब क्वेश्चन में सॉल्व हो जाएंगे, जो वहीं पे हम लोग बता लेंगे। चलते क्वेश्चनों पे तो और आसानी समझ में आएगी। देखिए ये आपके सामने क्वेश्चन है दोस्तों, जो हमने समझाया, अब इसी तरह आपको क्वेश्चन दिया रहेगा। तो यहाँ पे क्या है, ए यहाँ पर भी है, ए यहाँ पर है, तो गुणा बीच में है, बिल्कुल है। तो गुणा करने की क्रिया में घातों को जोड़ देते हैं, अगर ये आधार बराबर है तो ए के power माइनस य थ्री माइ, अब इसको जोड़ेंगे तो प्लस यन बराबर ए के power ये फाइव। जब ये बराबर हों, अब देखिए यहीं पे ये चीज़ें हमने नहीं बताया था, तो देखिए यक्स के power, यक्स के power थ्री बराबर यक्स के power यक्स प्लस थ्री रहे, इस तरह रहे, तो ये अगर ये बराबर है तो ये राजा ये भी आपस में बराबर होंगे, यानी थ्री बराबर यक्स प्लस थ्री होंगे। समझ में आ गया बात? तो ये जब ये बराबर रहे तो ये भी आपस में बराबर हो जाएंगे। वही क्रिया सेम है, अगर जब ये आपस में बराबर रहेंगे तो ये भी आपस में बराबर होंगे। जैसे टू के power, टू के power यक्स बराबर थ्री के power यक्स है, अगर राजा ये आपस में बराबर है ना तो ये टू के बराबर थ्री भी हो जाएगा, टू बराबर थ्री, यानी कि यहाँ पे अगर यक्स जुड़ा है तो थ्री प्लस यक्स, यहाँ से आप मान निकाल सकते हैं। दोनों में अगर कोई भी आपस में बराबर रहेगा तो दूसरा आप, अपने आप आपस में बराबर हो जाएगा। तो वही चीज़ यहाँ पे हम लोग करते हैं, जब ये चीज़ें आपस में बराबर हैं तो ये भी आपस में बराबर होंगे। तो माइनस थ्री प्लस यन बराबर ये फाइव के, तो यन बराबर कितने के, ये माइनस थ्री इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा, तो ये पाँच प्लस थ्री कितना आ जाएगा, आठ आएगा, यानी यन बराबर कितना निकल के आ गया, आठ आ गया कि नहीं, समझ में आ गया कि नहीं। तो इसी तरह हर एक क्वेश्चन का आंसर देंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे हम लोग। देखिए दोस्तों आपके सामने ये क्वेश्चन जो है एनटीपीसी में आया हुआ क्वेश्चन है। तो देखिए ये कैसे लगेगा, यहाँ पे देखिए ये फाइव के power टेन प्लस यन है इंटू ट्वेंटी फाइव के power three n minus four अपान में से फाइव के power सेवन एन है। तो इसको सॉल्व करना है मेरे भाई, तो क्या करेंगे, फाइव के power टेन प्लस यन गुणे इसको पच्चीस को क्या लिख सकते हैं, पाँच के power दो के power में तीन यन माइनस चार, इतना कर सकते हैं इसको, बिल्कुल कर सकते हैं। तो ये देखिए फाइव के power सेवन यन हो गया, अब इतना हो गया तो क्या आएगा, फाइव के power टेन प्लस यन गुणे में फाइव का इसका इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा दोनों में, तो ये कितना हो जाएगा, कहेंगे कि तीन तीन दूना छः यन माइनस चार दूना आठ के, इसका टू का मल्टीप्लाई इसमें भी होगा और इसमें भी होगा। आई बात समझ में? और बटे में फाइव के power सेवन एन। अब देखिए इसको सॉल्व कर लीजिए। अब ये जो है देखिए ये यहाँ पे भी फाइव है, यहाँ पर भी फाइव है और यहाँ पर भी फाइव है, तो ये देखिए गुणा के क्रिया में ये चीज़ें तो आपस में जुड़ जाएंगी और ये चल जाएगा ऊपर माइनस में घात हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए फाइव के power टेन प्लस एन। अब देखिए ये गुणा क्रिया में ये चीज़ें उठा के यहाँ पे ला के जोड़ दीजिए तो छः एन माइनस आठ के। अब देखिए ये चला जाएगा ऊपर तो माइनस सेवन एन हो जाएगा। इतना चीज़ समझ गए। अब इसको देखिए सिक्स एन प्लस और एन कितने हो जाएंगे, कहेंगे मास्टर सेवन एन हो जाएगा। ये सेवन एन से ये माइनस सेवन एन कट जाएगा तो टेन के power, अरे फाइव के power टेन है और माइनस एट है, तो यहाँ से घात को घटा लीजिए तो फाइव के power टू हो जाएगा और इसका अर्थ क्या आ जाए पच्चीस। समझ गए राजा? तो इसका आंसर आप इस तरह लगा सकते हैं। पहले इसको तोड़िए, देखिए किस फॉर्म में टूट रहा है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे हम लोग। देखिए दोस्तों आपके सामने एक और क्वेश्चन है, ठीक, इसको सॉल्व करना है तो क्या करेंगे, इसको ये करेंगे तो देखिए अगर हमने कहा कि अगर फाइव के power एन इंटू फाइव के power थ्री रहे तो अगर ये चीज़ें बराबर है तो इसको क्या लिख सकते हैं, फाइव के power एन प्लस थ्री, यही चीज़ लिख सकते हैं, यही चीज़ यहाँ पे लिखा है। तो इसको हम इस तरह तोड़ सकते हैं, कहेंगे मास्टर बिल्कुल तोड़ सकते हो। तो इसको इस तरह पहले तोड़ ले तो देखिए फाइव के power एन इंटू फाइव के power थ्री हो जाएगा कि नहीं, अभी हमने आपको वही चीज़ समझाया। और माइनस सिक्स इंटू, और यहाँ पे क्या करेंगे, कहेंगे मास्टर फाइव के power एन गुणे फाइव के power वन लिख सकते हैं। अगर ये चीज़ें हैं, अगर ये बराबर है तो फिर इसको सेम इसी फॉर्म में लिख सकते हैं। बटे में ये देखिए नाइन इंटू, अब देखिए यहाँ पे फाइव के power एन है, यहाँ पर भी फाइव के power एन है, तो जब दोनों दोस्तों प्लस माइनस में अगर जुड़ी हो कोई चीज़ तो अगर समान रहे तो बाहर निकाल लेते हैं। समान का मतलब जो यहाँ पे वही चीज़ यहाँ पे रहे तो बाहर कॉमन कर लेते हैं। तो फाइव का power एन माइनस नौ बचेगा इधर और इधर दो दूना चार, माइनस चार होगा। इतना चीज़ समझ गए। अब देखिए फाइव के power एन यहाँ पर भी है, फाइव के power एन यहाँ पर भी है, तो फाइव के power एन जो है कॉमन कर लीजिए, तो फाइव के power एन कोष्टक में। अब इसका करेंगे क्या, पाँच पच्चे पच्चीस, पच्चे एक सौ पच्चीस माइनस पाँच आए, ये पाँच छक्का तीस, पाँच के power एक है तो पाँच ही होगा, और पाँच का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा ये तीस। इतना समझ गए। अब देखिए फाइव power एन, अब इसको घटाएंगे तो कितना आएगा, कहेंगे मास्टर फाइव आएगा, और ये इससे कट जाएगा, बिल्कुल कट गया है। जब कट गया तो number बचा था आसानी से लगा लेंगे। इसमें से इसको घटाएंगे तो कितना आएगा, पाँच नौ पंचानवे बटे में पाँच। अभी कितना आसान है, इसको काट दीजिए, आ गया उन्नीस।
समझ में आया ली बात या कैसे लगा है? तो इसको आप इस तरह सॉल्व कर सकते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे हम लोग। देखिए राजा, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है तो एकदम कंसंट्रेट होकर समझिएगा। देखिए क्या दिया है, थ्री कोष्टक में फाइव प्लस कोष्टक में फोर प्लस ट्वेल्व के power वन बाई टू कोष्टक के power फिर वन बाई टू इक्वल में क्या दिया है, यक्स के power वन बाई टू। तो यहाँ से आपको यक्स का मान निकालना है। तो देखिए कैसे निकालेंगे, ये थ्री कोष्टक में फाइव प्लस इसको जोड़ेंगे कितना आएगा, कहेंगे मास्टर बारह और चार जोड़ेंगे सोलह आएगा, और सोलह के power वन बाई टू। अब ये कोष्टक के power फिर वन बाई टू है, ये बराबर यक्स के power वन बाई टू। इतना समझ गए। अब देखिए थ्री कोष्टक में ये क्या दिया है, फाइव प्लस, अब इसका अर्थ क्या होता है, इसका अर्थ होता है कि वर्गमूल सोलह का निकालना है। इसको देखिए अंडर रूट सोलह, इसको अगर हम तोड़ेंगे ना तो मेरे भाई सोलह के power वन बाई टू लिख सकते हैं। अगर यहीं पे घनमूल रहे तो यहाँ पे क्यूब लग जाए, यहाँ पे थ्री रहेगा, यहाँ पे फोर्थ रहे तो यहाँ पे फोर रहेगा। आई इस बात समझ में, अगर कुछ ना रहे तो यहाँ पे टू रहेगा। क्लियर हो गया। तो इसका वर्गमूल निकालेंगे राजा तो क्या आएगा, कहेंगे मास्टर आएगा चार। तो ये चार के power फिर यहाँ पे power में क्या है वन बाई टू बराबर में यक्स के power वन बाई टू। इतना चीज़ समझ गए। अब देखिए ये तीन, अब यहीं पे आप कर सकते हैं एकदम आसानी से, पाँच और चार जोड़ेंगे कितना, कहेंगे मास्टर आएगा नौ, और नौ के power वन बाई टू का अर्थ क्या होगा, कहेंगे मास्टर नौ के power वन बाई टू का अर्थ ये होगा कि इसका वर्गमूल निकालना है। तो इसका वर्गमूल निकालेंगे राजा तो क्या आएगा, कहेंगे मास्टर तीन आएगा। तो यहाँ पे डायरेक्ट लिख सकते हैं तीन गुणे तीन। आई बात समझ में, इसको सॉल्व किए तो तीन आया बराबर यक्स के power वन बाई टू। अब यहाँ से एकदम आसानी से लग जाएगा क्या कि देखिए यक्स के power वन बाई टू बराबर ये कितना है, नौ है। तो यहाँ पे देखिए अभी हमने कहा कि अगर यहाँ पे वन बाई टू में है तो इधर जाएगा तो power में हो जाएगा, तो यहाँ पे यक्स बराबर नौ के power दो हो जाएगा, यानी नौ के power दो का अर्थ कितना हुआ, कहेंगे मास्टर आएगा इक्यासी। समझ में आ गया कि नहीं? तो हर एक क्वेश्चन आप आसानी से लगा लेंगे, एकदम कंसंट्रेट होकर समझिए, ठीक। तो I hope कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी दोस्तों। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। कैसी लगी वीडियो कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगे तो दोस्तों पड़ोसी रिश्तेदार में शेयर करिएगा, ठीक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, जय हिंद।